Welcome students, first flight book के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में आपका स्वागत है। आज हमने आपके उन टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चंस का सिलेक्शन किया है जो कि आपके एग्जाम में आने की 100% पॉसिबिलिटी है। आप इन्हें अच्छे से तैयार करके जाएं। एग्जाम आपके नज़दीक आ गए हैं, इसलिए हमने आपके लिए इन क्वेश्चंस को सेलेक्ट करके ये वीडियो प्रिपेयर किया है। आइए देखते हैं। ये जो शुरुआत के तीनों क्वेश्चन हैं ये हमने आपके a letter to God chapter से लिए हैं। पहला क्वेश्चन है, what did Lencho hope for? Lencho किस बात की आशा करता था? सेकंड, who और what did Lencho have faith in? Lencho का किस में विश्वास था? What did he do? और उसने क्या किया? थर्ड है, why did the post master send money to Lencho? Post master ने लेंचो को पैसे क्यों भेजे? Why did he sign the letter God? उसने लेटर पर भगवान के ईश्वर के हस्ताक्षर क्यों किए? क्वेश्चन नंबर 4 हमने Nelson Mandela long walk to freedom से लिया है। What twin obligations does Mandela mention? किन दो बाध्यताओं कर्तव्यों के बारे में मंडेला यहाँ पर जिक्र करते हैं? व्यक्ति के कौन से दो कर्तव्य हैं? Question number 5 his first flight chapter से, why was the young seagull alone on his ledge? जो बच्चा सीगल था वो उसकी चट्टान पर अकेला क्यों था? Question number 6, what made the woman in the control centre look at the narrator strangely? किस वजह से उस कंट्रोल सेंटर की महिला ने उस वर्णनकर्ता को अजीब नजरों से देखा? क्वेश्चन नंबर 7 8 9 आपके from the diary of Anne Frank से लिया है। Why did Anne think she could confide more in her diary than in people? Anne क्यों उसकी डायरी पर ज्यादा विश्वास करती है लोगों की अपेक्षा? Why was Mister Keesing annoyed with Anne? What did he ask her to do? Mister Keesing Anne पर क्यों नाराज हो गए और उन्होंने उसे क्या करने के लिए कहा? What does Anne write in her first essay? Anne ने अपने पहले एसे में क्या लिखा? और how did Anne justify her being a chatterbox in her essay? इसी का अर्थ हुआ है, आंसर सेम ही है। एन किस प्रकार ज्यादा बोलने का जो उसने निबंध लिखा उसमें अपने आप को सही साबित करती है। Question number 10, draw a character sketch of Wanda, Peggy, Maddie. इनमें से किसी के बारे में भी आपसे कैरेक्टर स्केच पूछा जा सकता है। The hundred dresses first and second का है। और what did Maddie think hard about, किस बारे में मैडी ने बहुत ज्यादा विचार किया? What important decision did she come to, उसने कौन सा महत्वपूर्ण निर्णय लिया था? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
ये इसी का है the narrator says. What are the elders in Goa nostalgic about? Question number 12, a baker from Goa से हैं। जो पुराने लोग हैं वो अपने अतीत की कौन सी सुखद स्मृति को याद करते हैं? और question number 13, what game had Miz invented? Mijbil the otter से लिया है। मिज ने कौन से खेल का आविष्कार किया था? और इन 13 क्वेश्चंस को आप याद कीजिए। अगले पार्ट में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट और क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आएंगे। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें, जरूर लाइक करें, अपने चैनल को भी सब्सक्राइब करें स्टूडेंट्स। Thank you.